भजे व्रजे कमण्डनं समस्तपापखण्डनं स्वभक्तचित्तरञ्जनं सदैव नन्दनन्दनं सुपिच्छगुच्छमस्तकं सुनादवेणुहस्तकम् अनङ्गरङ्गसागरं नमामि कृष्णनागरं नमामि कृष्णनागरम्।
जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री वल्लभाधीश की जय। आज भाद्रपद शुक्ल एकादशी शनिवार 29 अगस्त 2020 है। पुष्टि मार्ग में आज की एकादशी को दान एकादशी कहा जाता है, क्योंकि आज से ही प्रभु ने व्रज में दान लीला प्रारंभ की थी। आज की एकादशी को परिवर्तनी एकादशी भी कहते हैं, क्योंकि आज इस एकादशी के दिन क्षीर सागर में शयन कर रहे भगवान विष्णु करवट बदलते हैं। आज सूर्योदय तो एकादशी तिथि में है, किंतु सुबह आठ बजकर अठारह मिनट से द्वादशी तिथि लग जाने के कारण श्रीनाथ जी में वामन जयंती भी आज मानी गई है। साथ ही अपने पांडित्य से दशों दिशाओं में पुष्टि मार्ग की यश पताका फहराने वाले दश दिगंत विजयी के नाम से जाने जाने वाले नवलक्ष ग्रंथ के रचयिता नित्य लीला स्थ गोस्वामी श्री पुरुषोत्तम जी लेख वाला का उत्सव भी है। आपका जन्म संवत सत्रह सौ चौदह में हुआ था। आपके शव्य स्वरूप गुजरात में सूरत में विराजित प्रभु श्री बालकृष्ण लाल जी है। आप सभी को दान एकादशी, वामन द्वादशी एवं नित्य लीला गोस्वामी पुरुषोत्तम जी के उत्सव की खूब खूब बधाई। आज की परिवर्तनी एकादशी को प्रभु को दान की सामग्री अरोगाने से देह की दिशा में परिवर्तन होता है, ऐसा माना जाता है। नंद कुमार रसराज प्रभु ने व्रज की गोपियों से 20 दिनों तक दान लिया था। दान की सामग्री में दूध श्री स्वामिनी जी के भाव से, दही श्री चंद्रावली जी के भाव से, छाछ श्री यमुना जी के भाव से और माखन श्री कुमारिका जी के भाव से आरोगाया जाता है। दान के 20 दिनों में पाँच पाँच दिन चारों यूथाधिपतियों के माने गए हैं। आज से श्रीनाथ जी में प्रतिदिन दान के पद गाए जाएंगे। पुष्टि मार्ग में भगवान विष्णु के सभी अवतारों में से चार अवतारों को मान्यता दी है। श्री कृष्णावतार, श्री रामावतार, श्री नरसिंह अवतार एवं श्री वामन अवतार। इन चारों अवतारों के जन्म दिवस को जयंती के रूप में श्रीनाथ जी में मनाया जाता है। भगवान विष्णु के दस अवतारों में ये चारों अवतार प्रभु ने निस्साधन भक्तों पर कृपा के लिए ही लिए थे, अतः इनकी लीला को पुष्टि लीला स्वरूप माना जाता है। चूंकि पुष्टि का सामान्य अर्थ कृपा भी है, अतः इनकी लीला को पुष्टि लीला माना जाता है। इन चारों जयंतियों को उपवास व फलाहार किया जाता है। आज दो उत्सव एक साथ होने से, अर्थात वामन द्वादशी और दान लीला और पुरुषोत्तम जी का उत्सव एक साथ होने के कारण प्रभु को अभ्यंग स्नान, उत्सव भोग, शाली शालिग्राम जी का पंचामृत एवं दो राजभोग खुलने का क्रम श्रीनाथ जी में किया जाता है। यद्यपि आज दान एकादशी के कारण मुकुट काचनी का श्रृंगार नियम से धराया जाता है, अतः वामन द्वादशी का धोती उपरना का श्रृंगार कल अर्थात भाद्रपद शुक्ल द्वादशी को धराया जाएगा। दान एकादशी व वामन जयंती कई बार एक ही दिन होती है। ऐसी स्थिति में सदैव दान लीला के श्रृंगार मुकुट काचनी को ही प्राथमिकता दी जाती है। इसका कारण यह है कि वामन भगवान ने आंशिक पुष्टि लीला की थी, इसीलिए महाप्रभु जी ने आपकी जयंती को तो पुष्टि मार्ग में प्रधानता दी है, किंतु दान लीला पूर्णतः पुष्टि लीला है, अतः वामन जयंती का श्रृंगार अगले दिन लिया जाता है। आइए अब हम श्रीनाथ जी में आज के विशिष्ट सेवा क्रम पर चर्चा करते हैं। उत्सव होने के कारण आज श्रीनाथ जी मंदिर के सभी मुख्य द्वारों की दहलीज को हल्दी से लीपा जाता है और द्वारों पर आशापाल की सूत की डोरी की वंदनमाल बांधी जाती है। आज सभी समय जारी जी में यमुना जल भरा जाता है। दो समय की आरती थाली में की जाती है। आज गेंद, चौगान, दिवला आदि सभी सोने के आते हैं। आज वामन जयंती होने के कारण मंगला दर्शन के पश्चात प्रभु को चंदन आंवला एवं फुलेल से अभ्यंग कराया जाता है। आज श्रृंगार समय दान के पद गाए जाते हैं। श्रृंगार दर्शन में बड़ा कमल विशेष रूप से धराया जाता है। मुकुट काचनी का आज नियम का श्रृंगार धराया जाता है। यह श्रृंगार मुख्य रूप से तीन लीलाओं, शरद रास लीला, दान लीला और गोचारण लीला के भाव से धराया जाता है। आज ठाड़े वस्त्र श्वेत डोरिया जामदानी के होते हैं। ये वस्त्र श्वेत वस्त्र चांदनी छटा के भाव से धराए जाते हैं। दान और रास के भाव में मुकुट काचनी के श्रृंगार में पीताम्बर, जिसे रास पटका भी कहते हैं, धराया जाता है।
दान के दिनों में मुकुट काचनी के श्रृंगार की एक अन्य विशेषता यह भी है कि इन दिनों में जब भी मुकुट धराया जाता है तब मुकुट को एक वस्त्र से बांधा जाता है जिसे मुकुट पीताम्बर कहा जाता है, जिसका भाव यह है कि जब प्रभु मटकी फोड़ने के लिए कूदे तब उनका मुकुट गिरे नहीं। इसके अतिरिक्त दान के दिनों में मुकुट काचनी के श्रृंगार में स्वरूप के बाईं ओर चोटी जी नहीं धराई जाती है। इसके पीछे का भाव यह है कि यदि चोटी जी रहती है तो प्रभु जब मटकी फोड़ कर भाग रहे हो तब गोपियां उनकी चोटी पकड़ सकती है और प्रभु भाग नहीं पाएंगे। श्री जी को गोपी वल्लभ अर्थात ग्वाल भोग में बूंदी के लड्डू अरोगाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त दोनों उत्सवों के भाव से दूध घर में सिद्ध की गई केसर युक्त बासुंदी की हांडियाँ प्रभु को अरोगाई जाती है। आज से 20 दिन तक प्रतिदिन ग्वाल भोग में श्री ठाकुर जी को दान की सामग्री आरोगाई जाती है। इन सामग्रियों में प्रभु को शाक घर एवं दूध घर में विशेष रूप से सिद्ध किए गए दूध, दही, केसरिया दही, श्रीखंड, केसरी बासुंदी, मलाई बासुंदी, गुलाब जामुन, छाछ की हांडिया एवं खट्टा मीठा दही के बटेरा आदि अरोगाए जाते हैं। संध्या आरती में प्रभु के श्रीहस्त में हीरा का वेत्र ठाड़ा अर्थात लकुटी धराई जाती है। आइए अब हम श्रीनाथ जी के आज के श्रृंगार के गुणगान करते हैं। आज की साज सेवा में श्रीनाथ जी में दान घाटी में दूध दही बेचने जाती गोपियों के पास से दान मांगते हुए और दूध दही लूटते हुए प्रभु एवं उनके सखाजनों के सुंदर चित्रांकन वाली दान लीला की पिछवाई धराई जाती है।
राजभोग दर्शन में यह पिछवाई बड़ी करके जन्माष्टमी वाली लाल लप्पे की पिछवाई धराई जाती है।
आज गादी, तकिया और चरण चौकी के ऊपर श्वेत बिछावट की जाती है। आज की वस्त्र सेवा में निकुंज नायक श्रीनाथ जी प्रभु को आज रुपहली किनारी से सुसज्जित केसरी रंग का सूथन व काचनी धराए जाते हैं। पहली जरी के तुई लेस वाला रास पटका आज धराया जाता है। आज ठाड़े वस्त्र श्वेत जामदानी के धराए जाते हैं। आभरण श्रृंगार सेवा में प्रभु श्री लीला बिहारी को वनमाला का अर्थात चरणारविंद तक का उत्सव का भारी श्रृंगार धराया जाता है। आज सर्व आभरण माणक की प्रधानता के धराए जाते हैं। आज कली कस्तूरी आदि सभी मालाजी धराई जाती है। आज प्रभु को बगनका बगनखा भी धराया जाता है। आज श्री मस्तक पर माणक के गोकुलनाथ जी वाले टोपी व मुकुट एवं मुकुट पर मुकुट पीताम्बर धराए जाते हैं। साथ ही बाईं ओर शीशफूल धराए जाते हैं। आज प्रभु श्री के श्रीकर्ण में मयूराकृति कुंडल धराए जाते हैं। आज चोटी जी नहीं धराई जाती है। आज पीले एवं श्वेत पुष्पों की दो माला जी धराई जाती है। प्रभु के श्रीहस्त में एक कमल छड़ी माणक के वेणु जी और दो वेत्र जी, जिनमें से एक माणक के और एक हीरा के होते हैं, धराए जाते हैं। खेल के साज में पट उत्सव का एवं गोटी दान की आती है। आरसी श्रृंगार में चार जाड़ की एवं राजभोग में सोने की डांडी की दिखाई जाती है। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। आज बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो।